हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात करने वाले हैं। ये एक मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियो भी है, जिसके बारे में आप लोग बार बार कमेंट में मुझसे कह रहे थे कि इस पर मैं एक वीडियो लेकर आऊँ। तो आज का टॉपिक है scholarship. उत्तराखंड polytechnic के स्टूडेंट्स के लिए दो तरह की स्कॉलरशिप्स अवेलेबल हैं। पहली scholarship है उत्तराखंड समाज कल्याण विभाग की तरफ से दी जाने वाली S C, S T, O B C और ई बी सी यानी कि इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लासेस के स्टूडेंट्स के लिए scholarship, और दूसरी scholarship है ए आई सी टी की तरफ से दी जाने वाली प्रगति और सक्षम scholarship. आप इन दोनों में से किसी एक scholarship के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आज के वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ समाज कल्याण विभाग की तरफ से दी जाने वाली scholarship के बारे में। अगर आप ए आई सी टी की तरफ से दी जाने वाली प्रगति और सक्षम scholarship, जो कि गर्ल्स कैंडिडेट और फिजिकली हैंडीकैप्ड कैंडिडेट्स के लिए है, इसके बारे में जानना चाहते हैं डिटेल से, तो नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे लिखकर बताइए। मैं इस पर भी आप लोगों के लिए एक वीडियो बनाऊंगी अगर आप चाहेंगे तो। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले बात करते हैं कि इस scholarship के लिए अप्लाई करने की लास्ट डेट क्या है। 15 दिसंबर है लास्ट डेट scholarship के लिए अप्लाई करने की। बहुत सारे स्टूडेंट्स का एक क्वेश्चन है कि अभी तक कॉलेजेस में एडमिशन प्रोसीजर चल रहा है। जैसा आप लोगों को मालूम है कि थर्ड काउंसलिंग के एडमिशन की लास्ट डेट है 5 दिसंबर। तो अभी भी कॉलेजेस में एडमिशन प्रोसीजर चल रहा है, इसलिए बहुत सारे स्टूडेंट्स को डाउट्स हैं। आ, कुछ कॉलेजेस में व्हाट्सएप ग्रुप बना दिए गए हैं जिनके थ्रू कॉलेज स्टूडेंट्स तक इन्फॉर्मेशन पहुंचाई जा रही है। कुछ कॉलेजेस में मुझे लगता है कि 5 दिसंबर के बाद यानी नेक्स्ट वीक 7 से आप लोगों का व्हाट्सएप ग्रुप बनेगा या किसी न किसी तरह आप लोगों तक इन्फॉर्मेशन इसके रिगार्डिंग पहुंचेगी। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती है तो आपको खुद जाके कॉलेज में कांटेक्ट करना है, क्योंकि इस scholarship के लिए आपको खुद अप्लाई करना है। इंस्टीट्यूट लेवल से केवल इसका वेरिफिकेशन होना है, जिसे फॉरवर्ड कर दिया जाएगा समाज कल्याण विभाग को, और वहाँ से scholarship डायरेक्ट आपके अकाउंट में आएगी। तो अब बात करते हैं कि कौन इस scholarship के लिए एलिजिबल हैं। उत्तराखंड के S C S T domicile जिनकी फैमिली इनकम 2.5 लाख से कम हो और ओबीसी और ईबीसी कैंडिडेट्स जिनकी फैमिली इनकम 1 लाख से कम हो, वो इस scholarship के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ध्यान रहें कि आपका जो इनकम सर्टिफिकेट है वो 6 माह से पुराना नहीं होना चाहिए। तो पिछले 6 माह में बना हुआ इस इनकम लिमिट में अगर आप आते हैं, आपके पास इनकम सर्टिफिकेट है, तो आप इस scholarship के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे कि कैसे आपको इस scholarship के लिए अप्लाई करना है। तो इस scholarship के लिए अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको जाना है नेश-, नेशनल scholarship portal पर, और यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन जो टैब आपको दिखाई दे रही है इस पर क्लिक करना है।
जब आप न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको how to apply करके नीचे की ओर स्क्रॉल करने पर कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस दिखाएगा। इन टर्म्स एंड कंडीशंस को आपको एग्री करना है, यानी क्लिक करना है और उसके बाद आपको सबमिट करना है कंटिन्यू। तो इसके बाद आप रजिस्ट्रेशन पेज पर आ जाएँगे। यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट आपसे रिलेटेड इंफॉर्मेशंस पूछी जाएँगी, जैसे कि आपका नेम, आपका जो भी आपकी scholarship आप किसके लिए अप्लाई कर रहे हैं, कौन सी क्लास है। एक क्वेश्चन पूछा जाएगा आप कौन सी scholarship के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो इसमें आपको पोस्ट मैट्रिक यानी कि टॉप क्लास पोस्ट मैट्रिक वाली जो scholarship है वो ऑप्शन चूज़ करना है। एक क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा स्कीम टाइप, तो इसमें आपको scholarship स्कीम पर क्लिक करना है। और एक और ऑप्शन जिसमें आपको डाउट हो सकता है आइडेंटिफिकेशन डिटेल, तो उसमें आपको आधार नंबर को चूज़ करना है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशंस डालने के बाद सबमिट का ऑप्शन जब आएगा, सबमिट करने पर आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। और रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होते ही आपकी ईमेल आईडी पर आपका लॉगिन आईडी और आपका पासवर्ड आ जाएगा। लॉगिन आईडी यानी आपकी जो एप्लीकेशन आईडी है और पासवर्ड होगा आपका डेट ऑफ बर्थ। तो एक बार जब आप अपना रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं, आपको फिर से एनएसपी की साइट पर जाना है। अब की बार आपको क्लिक करना है लॉगिन पर। आप लॉगिन करेंगे अपनी लॉगिन डिटेल्स की हेल्प से और वहाँ पर अब आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। तो यहाँ पर फिर से आपसे कई तरह की डिटेल्स पूछी जाएँगी, आपका एप्लीकेशन आईडी, आप कौन सी स्कीम के लिए अप्लाई कर रहे हैं, स्टेट ऑफ डोमिसाइल, आप जिस स्टेट के रहने वाले हैं, उत्तराखंड, आपकी date of birth, gender, religion, community category, S C S T O B C जो भी है, फादर्स नेम, मदर्स नेम, इस तरह से आपसे बहुत सारी डिटेल्स पूछी जाएँगी। आपको इसमें अपनी लास्ट क्लास का, जो आपने लास्ट क्लास पास की है, आपके लिए टेंथ की टेंथ की मार्कशीट पूछेगा, आपने कितनी परसेंट आई और कौन से ईयर में पास किया, कौन सा बोर्ड था। इसी तरह से अगर आपने ट्वेल्थ किया है तो ट्वेल्थ का पूछेगा और कुछ बेसिक डिटेल्स पूछेगा और उसके बाद आपकी कॉन्टैक्ट डिटेल्स और फिर उसके बाद आपकी बैंक डिटेल्स जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, स्टूडेंट्स जो सबसे ज़्यादा मिस्टेक करते हैं, आईएफएससी कोड बिल्कुल सही भरिए। अगर आपको नहीं पता चलता है तो आप इंटरनेट पर भी अपने बैंक का आईएफएससी कोड सर्च कर सकते हैं। तो ये सारी डिटेल भरने के बाद आपको ऑप्शन मिलेगा डॉक्यूमेंट अपलोड करने का। ये इम्पॉर्टेंट स्टेप है। यहाँ पर को आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के लिए कहे जाएँगे, जो कि हैं आपके डॉक्यूमेंट्स, आपकी फ़ोटोग्राफ, आपकी self attested certificate of previous academic marksheet, जो भी आपकी लास्ट मार्कशीट है टेंथ की, ट्वेल्थ की या फिर diploma first year second year की जो भी मार्कशीट है उसकी कॉपी, इसके अलावा आपकी fee receipt of current course year, देखिए इसमें जो फ़ी की डिटेल डालनी होती है वो पूरे ईयर की डालनी होती है। तो पूरे ईयर की जो फ़ीस है अभी आपने नहीं दी, आपने केवल आठ हज़ार रुपये दिए हैं, आपको अभी पीएलए फ़ीस के रूप में पाँच हज़ार रुपये और अपने कॉलेज में सबमिट करने हैं। तो इसके लिए आपको कॉलेज जाना होगा, फ़ी सबमिट करनी होगी, तब जाके आपको फ़ी रिसिप्ट मिलेगी और इसी के बेस पर आपको फिर scholarship मिलेगी। तो ये फ़ी रिसिप्ट के लिए आप अपने कॉलेज में कॉन्टेक्ट कीजिए। इसके बाद आपको अपलोड करना होगा अपनी जो पासबुक है उसकी स्कैन कॉपी, आपके जो इनकम सर्टिफिकेट है उसकी स्कैन कॉपी, एक बोनाफाइड सर्टिफिकेट आपको अपने कॉलेज से मिलेगा, इसके लिए भी आपको कॉलेज में जाना होगा। इसके अलावा आपकी लास्ट पास्ड क्लास की मार्कशीट और आपका कास्ट सर्टिफिकेट, आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट और आपका रैंक कार्ड और एक बोनाफाइड आपको मिलेगा इंस्टीट्यूशन से। तो इन सारे डॉक्यूमेंट्स से तीन डॉक्यूमेंट्स आपके पास फ़िलहाल नहीं होंगे, आपकी फ़ी रिसिप्ट, आपका बोनाफाइड जो आपको कॉलेज से मिलेगा और एक बोनाफाइड आपका यहाँ से जनरेट होगा। तो लास्ट में जो बोनाफाइड स्टूडेंट ऑफ इंस्टीट्यूशन लिखा है उसे आपको डाउनलोड कर लेना है। इस वाले डॉक्यूमेंट को लेके आपको कॉलेज जाना है, अभी सबमिट नहीं करना है एप्लीकेशन को, ये डाउनलोड करके आपको कॉलेज जाना है, कॉलेज में अपने फ़ी के रिगार्डिंग बात करनी है और अपना बोनाफाइड सर्टिफिकेट एक कॉलेज से लेना है, एक जो यहाँ से डाउनलोड किया है उसे साइन करवाना है। तो ये तीन डॉक्यूमेंट्स आप वापस लेकर फिर से आपको अपनी लॉगिन आईडी से लॉगिन करना है और इन सारे डॉक्यूमेंट्स को अपलोड कर देना है। जब आप ये सारा प्रोसीजर कंप्लीट कर लेते हैं, आप लास्ट में कर देंगे फाइनल सबमिट। इसके बाद ये आपके इंस्टीट्यूट के लेवल से वेरीफाई होगा। अगर कोई दिक्कत या कोई मिस्टेक है तो आपको डिफेक्ट में डाल के एक मौका और दिया जाएगा इसको करेक्ट करने का। अगर नहीं है तो इसे वेरीफाई करके समाज कल्याण विभाग को फॉरवर्ड कर दिया जाएगा और इस तरह से आपका scholarship के लिए अप्लाई करने का प्रोसीजर कंप्लीट होगा। इसके बाद कुछ समय में आपकी scholarship डायरेक्ट आपके अकाउंट में आ जाएगी। तो ये सारी चीज़ें थी। स्टूडेंट्स को अभी फ़ी रिसिप्ट और बोनाफाइड को लेकर दिक्कत हो रही होगी तो इसके लिए आपको अपने कॉलेज में ही कांटेक्ट करना पड़ेगा या फिर आपके कॉलेज का व्हाट्स व्हाट्सएप ग्रुप या कुछ जल्द ही शुरू होने की संभावना है, अगर अभी तक नहीं बना है तो नहीं होता है तो आपको खुद जाना चाहिए इसके बारे में बात करने के लिए, तभी आप scholarship के लिए अप्लाई कर पाएंगे। अभी पंद्रह दिसंबर इसकी लास्ट डेट है, पहले पंद्रह नवंबर थी, एक महीने बढ़ गई, पंद्रह दिसंबर इसकी लास्ट डेट है। तो अगले दो चार दिनों में आप इस प्रोसीजर को कंप्लीट कीजिए। अगर आपको कोई अभी भी डाउट रहता है नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूँगी आपके कमेंट्स को के आंसर देने की। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching the video.